नमस्कार दोस्तों, Ranthambore_classes में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, ये एक स्टूडेंट्स का होमवर्क है। अब अपन देखते हैं कि इन्होंने कितनी गलतियां की। वन टाइम में इन्होंने बहुत अच्छा लिखा है, बहुत ही कम समय में इन्होंने बहुत अच्छा लिख लिया, लेकिन फिर भी कुछ कमियां रह जाती है। तो दोस्तों, कई बार क्या होता है ऑनलाइन क्लासें, तो दोस्तों कई बार क्या होता है ऑनलाइन क्लासें ले तो लेते हैं, लेकिन कुछ बच्चे अपने मन से कुछ भी लिखते रहते हैं तो उनकी कॉपियां चेक नहीं हो पाती। Steno में जब तक आपकी कॉपी चेक नहीं होगी, जब तक आपको कुछ भी सीखने को नहीं मिलने वाला। अपने आप सीख रहे हो, लिख रहे हो, ठीक है, अच्छा लिख रहे हो, लेकिन आपकी जो गलती है वो किसी को आप बताओगे नहीं तो तब तक कहाँ से ठीक हो पाएगी। तो दोस्तों, Ranthambore_classes में आप लोगों की डेली की क्लास की, दोस्तों Ranthambore_classes में जो भी आप लोग होमवर्क करते हैं उसका होमवर्क व्हाट्सएप के माध्यम से मंगाया जाता है और उसको चेक किया जाता है, और उसको वो भी बारीकी से चेक किया जाता है कि आप गलती क्या कर रहे हैं और किस टाइप की गलती नहीं करना चाहिए और आपको वर्ड्स को किस टाइप से बनाना चाहिए, वो भी मैं बताता हूँ। हूँ। दोस्तों देखते हैं इनकी कॉपी में आज क क इन्होंने बिल्कुल परफेक्ट बनाया, कोई दिक्कत नहीं है। ख भी परफेक्ट है, हल्का सा पेंसिल में जो ये पेंसिल लिख रहे हैं इसमें आप झटके दे रहे हैं, लेकिन ठीक है, चल जाएगा। लेकिन आपने जो ग बनाया, ये जब आप देखोगे ए आई की मात्रा वाली क्लास तो आपको पता चलेगा कि वाकई में जो ग बनाया वो गलत बना रहा हूँ। देखते हैं दोस्तों, आप इसको इस टाइप से लिख रहे हो तो ये ए हो जाएगा आपका। ग को थोड़ा सा ये लाइन अपनी, तो इसको यहाँ से ले एक बार, आप लाइन पे टच नहीं करें, थोड़ा सा ऊपर से लो, तो इसको आपको थोड़ा सा इस टाइप से अर्धचंद्राकार का आप बनाना है आपको, यूँ यो बनाना है इसको आपको, न कि यूँ। यहाँ पे आपकी मिस्टेक हो जाती है, इसलिए आप इस पर ध्यान दें। सेकंड, घ, घ में आपने जो गुंडी बनाई, अब इस गुंडी को आप प्रॉपर बनाते हुए जब आपसे ग परफेक्ट परफेक्ट बनने लग जाए तब आपको घ बनाना है। तो इसको गुंडी को परफेक्ट बनाना एकदम आप यूँ, कई जगह पे आपने गुंडी का मुंह इस टाइप से रख दिया आपने, तो इसमें आगे जाके आपको दिक्कत आएगी, क्योंकि स्टार्टिंग है अभी आपकी। स्टार्टिंग में आप कैसे बनाओ, मैं अगर इग्नोर कर दूंगा छोटी छोटी चीज़ों को तो आगे जाके आपको दिक्कत आ सकती है। इसलिए आप इन छोटी छोटी चीज़ों पे भी ध्यान दें कि जो गलती कर रहे हैं उसको वापस से आप करें होमवर्क और उसको मुझे भेजें।
इसी टाइप से जैसे च लिखा आपने, च में दोस्तों आपने काफ़ी वर्ड सही लिखे, लेकिन आपने बनाते बनाते जल्दी में यहाँ पे बिल्कुल गुंडी ही नहीं दिखेगी। तो आप इसका भी आप ध्यान रखें, जल्दीबाजी नहीं करें, स्लो मोशन में लिखे। इसी टाइप से छः की देखो गुंडी किस टाइप से आपने बनाई है, ठीक है। गुंडी थोड़ी छोटी बनाई है आपने, थोड़ी सी बड़ी बनाओ गुंडी इसको, और कहीं पे आपने बिल्कुल गुंडी का कुछ सिंबल ही नहीं दिखेगा इसमें। तो इस टाइप का होमवर्क कर रहे हो तो इसको दोबारा से आप करें। आपको दोबारा से कौन कौन सा होमवर्क करना है, ग, घ और च, छ। आगे देखते हैं, आगे के वर्ड्स आपने परफेक्ट बनाए, बस आप थोड़ा सा गुंडी पे ध्यान दें। जैसे आपने झ में यहाँ पे देखो, इसमें आपकी गुंडी दिखेगी नहीं, यहाँ पे देखो इसमें भी आपकी गुंडी नहीं दिखेगी। ट, ठ, ड बिल्कुल परफेक्ट बनाया आपने, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आपने ट, ठ, ड, ढ बिल्कुल आपने सही बनाया, कोई दिक्कत नहीं है। अणे, अणे देखते हैं अपन। अब जब अणे लिख रहे हो आप, तो अणे में आप इसको यूं करके बना रहे हो, यूं ऐसा मत करो इसको, बिल्कुल अपन यू ऐसे बनाते हैं स्ट्रेट एकदम, तो इसको एकदम ऐसे बनाओ, उल्टा यू. आप क्लास को आराम से देखें, उल्टा यू बनाए एकदम परफेक्ट, परफेक्ट उल्टा यू, इस टाइप से आप लोग लिखें। अगर आप इस टाइप से लिख रहे हैं तो ये फिर गलत हो जाता है। आगे देखते हैं, थ, ये अपना थ नहीं है, द है। आप जब द लिख रहे हैं तो द लिख रहे हैं तो दोस्तों इसको भी आप जैसे अपनी ये लाइन है तो यहाँ पे गुंडी बनाते हुए यूं बनाओ आप इसको, यूं गुंडी बनाते हुए बिल्कुल यूं। आप द को इस टाइप से बना रहे हैं, अब द को भी आप इस टाइप से बना रहे हैं। जब अणे, अणे जब लिख रहे हैं उसको भी आप इस टाइप से लिख रहे हो और द को भी इस टाइप से बना रहे हो, तो दोनों में कोई डिफरेंस आपको दिखेगा नहीं। तो आप जब इसका ट्रांसलेशन करोगे तब आपको दिक्कत आएगी। तो दोस्तों सबसे पहले आप इसको प्रॉपर जो अणे है उसको ऐसे बनाएं और जो द है अपना इसको इस टाइप से लिखें अर्धचंद्राकार का, जैसे अपन गए इस टाइप से बनाते हैं यूं इस टाइप से द लिखें और इसी के अपन गुंडी जोड़ देंगे इधर, तो ये जगह अपना ध है। आगे देखते हैं न, न फिर भी आपने ठीक लिखा है, कोई दिक्कत नहीं है। फ भी ठीक लिखा है, लेकिन आप जल्दीबाजी नहीं करें, बिल्कुल स्लो मोशन में बनाना सीखें, क्योंकि आपकी शुरुआत है अभी, इस टाइप की गलतियां नहीं करें। आगे आपने बिल्कुल सही लिखा है। मेन चीज़ आप डायरेक्शन का ध्यान रखें, अगर आपने डायरेक्शन का ध्यान नहीं रखा तो आगे जाके आपको दिक्कत आ सकती है। तो ये आपने क्या क्या लिखा, बहुत ही अच्छा लिखा, लेकिन आपने जब ये त्रय आपने जो त्रय लिखा है तो इसमें आप देखेंगे कहीं पे आपने तरह को इस टाइप से यूँ निकाला आपने, तो ये आगे जाके आपको बहुत दिक्कत देने वाला है। आप अभी आपका बेसिक मजबूत होना चाहिए, इसलिए अभी आपको इस टाइप से बनाना है। ये यहाँ पे टच नहीं हुआ, स्क्रीन पे मैं लिख रहा हूँ इसलिए ये देखो इस टाइप से टच करके इस टाइप से निकालो, नहीं कि यूँ यूँ निकालते हो तो ये आपका गलत हो जाता है। तो इस टाइप से नहीं करें, इस टाइप से आप लिखें प्रॉपर। तो वीडियो को एक बार वापस से देख लें। जब तक आपका बेसिक मजबूत नहीं होगा तो आगे बढ़ने से फ़ायदा नहीं है। तो आप लोग पहले बेसिक अच्छे से करें, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे देखते हैं, आपने लिखे दो अक्षर से बनने वाले शब्द। बिल्कुल कल आपने बहुत अच्छा लिखा है, फिर भी यहाँ आते आते आपकी हैंड राइटिंग में सुधार हुआ, बहुत अच्छा आपने लिखा है, कोई दिक्कत नहीं है। पल चल, लेकिन कुछ जगह आप इस टाइप से बना रहे हो ना, ये आपकी ये इस टाइप की गलतियाँ आगे जाके आपको दिक्कत दे सकती है। अब आप देख सकते हैं कर, कर आपने स्टार्टिंग में प और ल सही बनाया, अब आपने कर बनाया क और र। अब यहाँ पे आप लिखते लिखते ध्यान नहीं दिया आपने, यहाँ पे सही बनाया, लेकिन ये देखिए आप, ये वर्ड्स आपके गलत हो जाते हैं। ये देखो आपके क्या हो जाते हैं, ये पर, ये हो जाएगा आपका पर। तो इस चीज़ का आप ध्यान दें। सर कलश सही बनाया आपने, ठीक है, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। खपत, अब आप एक इस चीज़ का ध्यान रखें, जो वर्ड्स लाइन पे बनता तो लाइन से ही बनाओ, ऐसा नहीं कहीं से बना दिया आपने। ये वर्ड सही है आपके, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो को पहले आप ध्यान ध्यान से देखें, उसके बाद में आप homework करें, इस टाइप से जल्दीबाजी नहीं करें। आगे देखते हैं मरण। मरण में देखो दोस्तों, मैं बनाया, रे बनाया और प्रॉपर अणे बनाओ इस टाइप से। ये लाइन थी अपनी, तो लाइन से स्टार्ट करें, मैं, रे और अणे, न कि आप इस टाइप से बना रहे हो और इस टाइप से ऐसे ऐसे बना रहे हो झटके देके, तो इससे आपका वर्ड्स बिगड़ेंगे और स्पीड नहीं आ सकती और प्रॉपर स्टेनो नहीं सीख सकते अपन फिर। तो यदि आपको स्टेनो प्रॉपर सीखनी है तो आप पहले स्लो मोशन में लिखें, उसके बाद में आगे बढ़ें। देखो दोस्तों यहाँ पे शरण में भी स और रण इसी टाइप से बनाओ, प्रॉपर धीरे से बनाओ इसको, जल्दीबाजी ना करें। अब आपने इसको ऐसे करके ऐसे कर दिया, अब यहाँ पे तो आपको ग की तरह लगेगा, तो इस चीज़ का आप ध्यान दें। आगे देखते हैं गए, आप जो है आप गए घ अण।
ण और द और ध और त्रय। इन वर्ड्स की आप वापस से प्रैक्टिस करें, क्योंकि इन वर्ड्स में आपकी गलतियाँ हैं, बाकी वर्ड्स में इतनी गलतियाँ नहीं हैं और लिखते लिखते अच्छे से सुंदर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, चल जाएगा। आगे आपने जो वर्ड लिखे वो बहुत अच्छे लिखे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखते हैं, आपने बनाए इधर और भी बहुत सारे वर्ड आपने लिखे हैं। तो अब आप लोग जब इसकी स्टेनो लिख रहे होते हैं तो इस साइड में इस तरफ आप अपना हाथ रखें और फिर जो भी स्टेनो दे रखी है ये, इनका आप ट्रांसलेशन करें इधर और फिर चेक करें कि मैंने जो लिखा था वो सही तो लिखा क्या, मैं ट्रांसलेशन तो कर पा रहा हूँ क्या। जैसे मैंने बोला मत मत, तो इस आप जिस टाइप से हिंदी लिख रहे हो इस टाइप से जो मैं बोलता हूँ उस ऑडियो में आप पहले इतनी ही बार स्टेनो बनाएं, फिर उसका ट्रांसलेशन करें बिना देखे कि मैंने जो स्टेनो में लिखा है वो क्या मैंने सही लिखा है क्या, तो उसके हिंदी ट्रांसलेशन करके फिर चेक करें। आगे देखते हैं शहर। अब जब आपने शहर वर्ड बनाया तो इसको आप लोग क्या कर रहे हैं, स है और र, इस टाइप से बनाए, आप इस टाइप से बनाए, फिर आपने यो करा फिर यो करा, ये फिर आप हिंदी में लिख सकते हैं फिर तो, इसलिए ऐसे स्पीड नहीं बढ़ती स्टेनो में। तो आप लोग इसको प्रॉपर बनाने पे ध्यान दें। अभी यों पेंसिल रोकना नहीं है, यों घुमाते हुए यों, ये होगा अपना शहर, इस टाइप से आप बनाना है। गरम ठीक है फिर भी। मटक, अब आपने मटक वर्ड को भी गलत बनाया आपने, तो पहले आप क ख ग को वापस से प्रैक्टिस करें। जब तक आपके क ख ग परफेक्ट नहीं होते, जब तक आपके आगे वर्ड्स आप बनाने में कोई फ़ायदा नहीं है। तो जैसे आपने लिखा मटन, मटन में बिल्कुल आपने फिर भी सही लिखा है, मैं ट और न बिल्कुल सही लिखा, कोई दिक्कत नहीं है। दस सही लिख दिया आपने इधर। मेहनत, ये आपने काफ़ी फिर भी सही लिखा है, लेकिन इसको भी आपको लाइन से स्टार्ट करना चाहिए। हर सही लिखा आपने, नल सही लिखा है। तो नमक, अब नमक में आपको जल्दीबाजी नहीं करना, न मैं और क, न मैं क, न को थोड़ा बड़ा बनाओ, यूँ नमक, इस टाइप से लिखें। इसी टाइप से कसरत, कसरत बिल्कुल आपने सही लिखा, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों इस टाइप से आप लोग होमवर्क भेजें, जिससे होने वाली आपकी एक बारीकी से छोटी से छोटी जो गलती है वो चेक हो सके।
जिससे आपकी छोटी से छोटी गलती चेक हो सके और आपका स्टेनो में इम्प्रूवमेंट हो सके और स्पीड आए और स्पीड में लिखने के बाद में आपसे ट्रांसलेशन भी हो सके। तो दोस्तों, जो Ranthambore_classes चैनल पर आप तैयारी कर रहे हैं उसका वीडियो भी मैं और डाल रहा हूँ एक दो दिन में कि आपको किस टाइप से चैनल के माध्यम से जो तैयारी करनी है वो किस टाइप से करनी है और आपको किस टाइप से homework करके भेजना है। तो दोस्तों, जो भी बच्चा ज्वाइन करना चाहता है Ranthambore_classes वो ज्वाइन कर सकता है। बिल्कुल एक एक चीज़ को खोल के बताई गई है और एक, कुछ आउटलाइंस के दो दो तीन तीन तरीके भी बताए गए हैं, क्योंकि कुछ बच्चों के क्या चीज़ इजी रहती है, कुछ बच्चों के अलग चीज़, क्योंकि कुछ बच्चों को किस टाइप से लिखना अच्छा रहता है, तो वो दोस्तों आपकी सुविधा के अनुसार आप लिख सकते हैं। लेकिन आपको स्टेनो में एक ही पैटर्न फॉलो करना चाहिए जो आपको अच्छे से लिखने में आता हो। तो दोस्तों, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जो ऑनलाइन क्लासें ज्वाइन करना चाहता है वो nine six one zero eight nine two पर कॉल करें और उस पर फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे करके और अपनी जीमेल आईडी भेजें, जिसके माध्यम से आप ऑनलाइन क्लासें ज्वाइन कर सकते हैं। और बहुत जल्द एप्लीकेशन भी आने वाली है। धन्यवाद।